नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। आप सभी का स्वागत है hindidevtuts पर। और हम Ecommerce site एक बनाना सीख रहे थे और अगर आप इस वीडियो को फॉलो करना चाहते हैं तो इससे पहले हमने तीन वीडियो बनाए हैं Ecommerce के ऊपर में। Ecommerce का पार्ट वन, Ecommerce का पार्ट टू और मैंने बीच में एक वीडियो बनाया था जहां पे Ecommerce का स्टेप बाय स्टेप आपको इंस्टॉलेशन दिखाया था। और हमने सिंपल सा देखिए यहाँ पे हमने एक WordPress इंस्टॉल किया और Ecommerce डाला था। तो अगर आप इस वीडियो को फॉलो करना चाहते हैं, ये पार्ट थ्री वीडियो है, how to make e commerce video का पार्ट थ्री वीडियो, जहां पे हमने आपको बताया था कि हम थीम चेंज करेंगे और एक थीम सेलेक्ट करके अपना Ecommerce site जो है उसे बनाना और आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, तो अगर आपने पहले से नहीं देखा है एपिसोड तो वो एपिसोड वगैरह हमारे चैनल hindidevtuts में जाके आप देख लीजिए Ecommerce का tutorials, उसके बाद आप इसको फॉलो कर सकते हैं। तो मैं ऑलरेडी आप देख सकते हैं ये लाइव साइट है दुकान बाजार डॉट इन और मैं यहाँ पे लॉगिन होके हूँ। ठीक है, ये तो बहुत बेसिक चीज़ें हैं, आपको लॉगिन करना आता ही होगा। तो चलिए हम लोग डैशबोर्ड में जाते हैं, आप देख सकते हैं। ठीक है, और हमारा जो साइट है वो इस तरह से आ रहा है। हमने चार प्रोडक्ट ऐड की थी। अगर आपको Ecommerce में प्रोडक्ट ऐड करने नहीं आता है तो इसकी प्रीवियस वीडियो देख लीजिए, या मैं आगे चल के आपको प्रोडक्ट ऐड करना और भी दिखाऊंगा, तो ऐसा कोई बात नहीं है। आप पहले की वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। और ये जो डिफ़ॉल्ट थीम आता है WordPress में, ये 2017 अभी चल रहा है और ये अप्रैल मई महीना चल रहा है और हमने ये इंस्टॉल किया था। आप देख सकते हैं एक सिंपल सा 2017 का एक थीम है ये। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे अपीयरेंस और यहाँ पे हम लोग थीम में जाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकेंगे कि कौन सा थीम लगा है। और आप देखिए 2017, ठीक है, 2017 का थीम लगा हुआ है जो बिल्कुल इस तरह से दिख रहा है, इसमें कुछ भी नहीं है। ये बिल्कुल शॉपिंग साइट जैसे नहीं लग रहा है, एकदम बेकार लग रहा है। तो हमें कुछ ऐसा थीम इंस्टॉल करना पड़ेगा जो Ecommerce को सपोर्ट करता है। वैसे देखिए यूट्यूब में आपको काफ़ी सारे वीडियो मिलेंगे जहां पे आधे घंटे में, 20 मिनट में, एक घंटे में आपको Ecommerce site बनाना सिखाते हैं, लेकिन उसमें बहुत सारी स्टेप जो है वो स्किप हो जाती है। तो मैं चाहता हूं कि आप लेट से ही सीखें, कोई बात नहीं। अगर आप Ecommerce बिजनेस करना चाहते हैं, Ecommerce site खुद की हाथों से बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए भाई थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ी मेहनत लगती है, थोड़ी लगन लगती है। तो वीडियो को थोड़ा ध्यान से स्टेप बाय स्टेप देखें तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा, आप बड़ी आसानी से अपना Ecommerce site बना लेंगे। और जिसको हड़बड़ी है, आपने WordPress इंस्टॉल किया, Ecommerce इंस्टॉल किया और आपके tutorials वहीं पे ख़त्म, आप अपना बिजनेस चालू कर सकते हैं। और आपको स्टेप बाय स्टेप देखनी है, बेहतर साइट बनानी है, तो आप वीडियो को कंटिन्यू करें। तो चलिए आज हम पहले थीम चेंज करेंगे। तो यहाँ पे जब तक ये वीडियो चलता रहेगा मैं दो तीन बार थीम चेंज करूँगा।
क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं है कौन सा थीम हो। और बात ये रहा कि जो लोग शुरू में बिजनेस स्टार्टअप कर रहे हैं वो फ्री थीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत अच्छा अच्छा फ्री थीम आता है, मैंने बताया भी था कि काफ़ी सारे थीम आते हैं और आप चाहें तो प्रीमियम थीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई मुझे पूछे अगर कोई बिजनेस में सीरियस है तो मैं बोलूँगा कि उसे प्रीमियम थीम लेना चाहिए। तो मैं लेकिन मैं यहाँ पे आपको फ्री थीम में इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि बाकी लोग भी इसे कर सके, ठीक है। तो चलिए एक फ्री थीम हम लोग ढूंढते हैं जो कि थोड़ा सा शॉपिंग साइट जैसे लगे। तो यहाँ पे हम लोग थीम्स में जाएंगे और एड न्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद एड न्यू पे क्लिक करने के बाद में हम लोग थीम सर्च करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे मैं मैं जो थीम अभी यूज करने वाला हूँ उसका नाम है स्टोर विला, ठीक है। आप कोई भी थीम का इस्तेमाल कर लें और जब तक हमारा ये tutorials कंप्लीट होगा मैं भी दो चार थीम चेंज करके आपको दिखाऊंगा। ऐसा नहीं है कि हम लोग स्टोर विला यूज करेंगे और कंप्लीट साइट स्टोर विला में बनाएंगे, नहीं। मेरा काम है आपको सिखाना, आपको दिखाना कि कैसे वर्डप्रेस के और Ecommerce के मदद से Ecommerce site बनाई जाती है, वो दिखाना मेरा काम है। कौन सा थीम आप इस्तेमाल करेंगे ये आपके ऊपर डिपेंड है, मैं बस तरीका बताता हूँ, ठीक है। फाइनल डिसीजन आपके ऊपर। तो थोड़ा सा इंटरनेट स्लो है इसलिए मुझे यहाँ पे उसकी प्रीव्यू नहीं दिख रही है, ठीक है। और मुझे लगता है कि मैंने कुछ स्पेलिंग मिस्टेक की है इसलिए नहीं आया है। स्टोर विला हम लोग ढूंढते हैं, ये रहा, इसे मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। आप कोई भी थीम का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई बाउंड नहीं है, आप जो जो थीम चाहें आप इस्तेमाल करें। हम इसे एक्टिवेट करते हैं, प्रीव्यू नहीं दिख रहा है, वो प्रीव्यू दिखेगा एक्टिवेट होने के बाद में। ऑलरेडी हमने इसे इंस्टॉल कर लिया है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा Ecommerce जैसे इसका लुक है। और यहाँ पे आ, जैसे ही आप ये थीम इंस्टॉल करेंगे तो उसके साथ में कुछ प्लगइन के रिक्वायरमेंट होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये सारा प्लगइन आपका में नहीं है बोल रहा है, तो आप इसे इंस्टॉल करो बोल रहा है। तो हम इसे इंस्टॉल करेंगे। बिंग इंस्टॉल प्लगइन पे यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा और ये सारा हमें चाहिए, इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, सारा सिलेक्ट हो गया। हम अप्लाई पे क्लिक करेंगे और सारा जो प्लगइन है वो वन बाय वन अपने आप इंस्टॉल होना चालू हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि सारा चीज़ यहाँ पे एक्सेस प्रेस का जो सोशल शेयर है वो इंस्टॉल हो चुका है। अब दूसरा वाला चल रहा है, दूसरा भी इंस्टॉल हो गया। Ecommerce का ये कंपेयर करता है दो प्रोडक्ट के बीच में। और ये तीसरा प्लगइन जो है ये क्विक व्यू के लिए है। और चौथा प्लगइन आप देख सकते हैं यहाँ पे जो विश लिस्ट बनाता है, इसका मतलब आप अगर बाद में ख़रीदना चाहते हैं तो उसके लिए ये लिस्ट बनाता है। ये बहुत ही अच्छा थीम है और इसे काफ़ी लोग यूज भी कर रहे हैं क्योंकि फ्री है और इसका प्रीमियम भी आता है, आप चाहे तो बाद में ख़रीद सकते हैं। सारा कुछ हो गया तो चलिए एक बार हम लोग अपना साइट को विजिट करके देखते हैं इस बार कैसे दिखाई दे रहा है। पहले ऐसे दिखता था, इस बार देखेंगे कैसे दिखेगा।
ठीक है, आप देख सकते हैं ये लाइव साइट है, आप लोग इसे चेक भी कर सकते हैं। और आप बिल्कुल देख सके, देख सक रहे होंगे कि यहाँ पे साइट की टाइटल दिखा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे लुक जो है बिल्कुल चेंज हो गया है, पहले से काफ़ी बेहतर लग रहा है। यहाँ पे सर्च का ऑप्शन दिखा रहा है, यहाँ पे कार्ट दिखा रहा है, आप देखिए मैंने कार्ट पे यहाँ पे ऐड करके भी रखा है। चेकआउट हम लोग कर सकते हैं, माय अकाउंट दिखा रहा है, लॉग आउट दिखा रहा है, क्योंकि मैं लॉगिन हूँ ऑलरेडी, ठीक है। इसे मैं दूसरे ब्राउजर पे आपको दिखाऊंगा। और आप देख सकते हैं यहाँ मेनू दिखा रहा है, लेकिन ये मेनू हमें पसंद नहीं है, मेनू हम लोग चेंज करेंगे। और ये जो नाम है ये बिल्कुल पसंद नहीं है, इसे हम लोग चेंज करेंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं प्रोडक्ट हमने ऐड किया था, सब हमारा सेल पे लगा हुआ है। चलिए एक हम लोग क्लिक करके देख लेते हैं कि कैसे दिखाई दे रहा है। तो अभी हम क्लिक करते हैं एक सिंपल सा प्रोडक्ट, आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी फ़ोटो दिखाई दे रही है प्रोडक्ट की। और आप यहाँ पे इसके जो डिस्क्रिप्शन है उसे देख सकते हैं, कितना स्टॉक है, कितने ऑफर में चल रहा है, 700 का है, ये 500 में मिल रहा है। और नीचे देखिए शेयर करने का ऑप्शन है और इसका डिस्क्रिप्शन है और रिलेटेड प्रोडक्ट भी दिखा रहा है। मतलब इतने ही करने के साथ मैंने आपको बोला था कि Ecommerce डालने के बाद में और ये जो क्या बोलते हैं वर्डप्रेस और Ecommerce डालने के बाद में आपको खाली पेमेंट गेटवे चाहिए, तो आप बिल्कुल टेंशन ना लें। इसी सीरीज में मैं आपको पेमेंट गेटवे भी इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, एक कंप्लीट साइट ही आपकी बनेगी। तो लगभग इतने में ही आप अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। हाँ, डिज़ाइन थोड़ा अच्छा नहीं है, लेकिन एक बंदा अगर बेचना चाहता है कोई सामान तो बेच सकता है। इसमें सारे फंक्शनैलिटी ऑलरेडी आ चुके हैं, ठीक है। तो ये ऑलरेडी कंप्लीटेड है, लेकिन हम लोग इसे और एनहांस करेंगे। जैसे राइट साइड में हमें प्रोडक्ट की लिस्ट चाहिए, कैटेगरी चाहिए, वो नहीं है, वो सब हम लोग बनाएंगे। होम पेज का जो लुक है वो बहुत ही सिंपल दिखाई दे रहा है, अच्छा नहीं है, तो सारी चीज़ हम लोग धीरे धीरे चेंज करेंगे। चलिए हम लोग चेंज तो करेंगे सारा चीज़, लेकिन आज कम से कम होम पेज बनाने की शुरुआत कर देते हैं, बाकी चीज़ें हम लोग अगले वीडियो में करेंगे। ओके, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले डैशबोर्ड पे जाएंगे, ठीक है। ये रहा आपका डैशबोर्ड और यहाँ पे आपको पेज पे जाना है और एक पेज बनाना है। होम पेज हम अपना बनाएंगे, क्योंकि ये जो होम पेज है मुझे पसंद नहीं आ रहा है। उसके लिए हम डैशबोर्ड पे आ गए और यहाँ पे पेजेस पे जाना है, ऑल पेजेस पे क्लिक करना है और एक पेज हमें यहाँ पे ऐड करनी होगी। तो हम लोग एक पेज ऐड करेंगे यहाँ पे, ऐड न्यू, और ये जो पेज है इसका नाम रखेंगे हम लोग होम। ऑब्वियसली होम पेज बनाना है तो यहाँ पे इसका नाम हम लोग होम पेज ही रखेंगे। चलिए मैं इसका नाम होम रख लेता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं कोई चेंजेस नहीं कर रहा हूँ, कुछ भी नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड बार रखनी है, राइट साइड बार रखनी है, विदाउट साइड बार रखनी है या बोथ साइड बार रखनी है, जैसा आप लोग चाहें कर सकते हैं। लेकिन मैं फ़िलहाल के लिए इसे राइट साइड बार में छोड़ देता हूँ, हम लोग बाद में इसे चेंजेस करेंगे, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसे पब्लिश कर देता हूँ। पब्लिश करने के बाद में हमें एक छोटी सी सेटिंग करनी पड़ेगी, बहुत जल्दी हम उसे सेट करेंगे। उसके लिए हमें जाना होगा सेटिंग में, सेटिंग के बाद में हमें जाना होगा रीडिंग में। यहाँ पे मैं सेटिंग में जाते हैं और नीचे रीडिंग में जाते हैं, ठीक है। जनरल सेटिंग में पहले सेटिंग और जनरल में ये जो माय ब्लॉग लिखा है इसे चेंज करेंगे हम लोग। हमारा जो कंपनी है उसका नाम लिखेंगे दुकान बाजार ठीक है, दुकान बाज़ार डॉट कॉम। बिल्कुल हम लोग ये दुकान बाज़ार है जहाँ पे आपको सारे शॉपिंग चीज़ें मिलती है, ड्रेस वगैरह, इलेक्ट्रॉनिक सामान, ऐसे अज्यूम करते हैं। ठीक है, और ये जो टैगलाइन है, फिलहाल मुझे कोई टैगलाइन नहीं चाहिए, ये कंप्लीट Ecommerce सॉल्यूशन भी हम लोग लिख सकते हैं। चलिए लिख ही देते हैं, लिख सकते हैं क्या, इस तरह से आप कुछ भी जो लिखना चाहें आप लिख सकते हैं, कंप्लीट Ecommerce सॉल्यूशन, आपका जो भी टैगलाइन होगा, मुझे नहीं पता आपकी कंपनी की क्या टैगलाइन हो सकती है, आप वही यहाँ पे लिखेंगे। ठीक है, मैंने लिख दिया। ई को थोड़ा बड़ा कर देते हैं, थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में। और उसके बाद में हम यहाँ पे ये जो रजिस्टर सिस्टम है आप देख सकते हैं, ये कस्टमर पे चेंज कर देंगे हम लोग, क्योंकि यहाँ सब्सक्राइब नहीं करना है। और एनी वन कैन रजिस्टर, बिल्कुल कोई भी रजिस्टर कर सकता है ताकि हमारा प्रोडक्ट खरीद सके। सेव चेंजेस कर देंगे। ये छोटा सा चेंज था, आप जाके देखते हैं यहाँ पे कैसे दिखाई देता है। ये बिल्कुल हमारी कंपनी का नाम दिखना चाहिए यहाँ पे। आज थोड़ा नेट स्लो हो गया है इसलिए मैं ठीक से, हाँ अब दिखाई दे रहा है, देखिए दुकान बाजार कंप्लीट Ecommerce सॉल्यूशन। यहाँ पे थोड़ा स्पेस होना चाहिए था, तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा स्पेस दे देंगे और इसे फिर से सेव कर देंगे। ठीक है, इस बार सही दिखाई देगा। ये पहले सेव हो जाए और उसके बाद इधर हम लोग रिफ्रेश करेंगे, इसे रिफ्रेश कर देते हैं, देखते हैं कैसे दिखाई दे रहा है। मेरे हिसाब से इस बार बिल्कुल देखिए आप, दुकान बाजार कंप्लीट Ecommerce सॉल्यूशन। और ये होम, ये तो मेनू हम लोग चेंज करेंगे, कोई बात नहीं। प्रोडक्ट जो दिख रहा है होम पेज हम टोटल चेंज करने वाले हैं। तो आज मेरा बताने का यह था कि आप कोई भी एक अच्छा सा, कोई अच्छा सा थीम चूज कर लें और उसके ऊपर में बनाएं तो ठीक दिखेगा। पहले जैसे हम लोग ये थीम इस्तेमाल कर रहे थे तो देखिए कैसे दिखाई दे रहा था, और जैसे ही हमने थीम चेंज किया थोड़ा सा Ecommerce का लुक ऑलरेडी आ गया। ठीक है, इसे बंद कर देते हैं, कोई बात नहीं। और उसके बाद में हम लोग अभी के लिए और थोड़ा सा चेंज करेंगे, यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे और रीडिंग पे जाएंगे और हमारा जो होम पेज था उसे हम लगाएंगे। और यहाँ से हम लोग यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट पेज जो है वो शॉप दिखा रहा है, नहीं हमें होम पेज को फ्रंट रखना है। और यहाँ पे हम लोग सेव चेंजेस कर देंगे। अब देखिए हमने इसे सेव कर दिया, ये बिल्कुल सेव हो गया। आप जाके देखते हैं कि हमारा होम पेज जो है कैसे दिखा रहा है। तो अब हम होम पेज पे जाएंगे और आप देख सकते हैं होम पेज में कोई भी चीज़ नहीं दिखा रहा है। ठीक है, ये बिल्कुल ब्लैंक हो गया है। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि होम पेज कैसे बनाना है और मेनू कैसे बनाना है। देखिए हम लोग एक ही वीडियो में सारा चीज़ सीख सकते हैं, लेकिन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में बताना चाहता हूँ, इसलिए थोड़ा सा टाइम लगता है। तो कोई भी अच्छा चीज़ अचीव करने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए होता है, तो आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार करें, बिल्कुल ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे हम लोग। मैं जल्दी से जल्दी वीडियो अपलोड करने की कोशिश करूँगा। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ, आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। बाय बाय दोस्तों। और अगर आपको अपना साइट चलाते रहना है तो ये जो होम पेज अभी हमने चेंज किया वो ना करें, आप ये जो शॉप पेज है उसी पे अपना काम कर सकते हैं, क्योंकि शॉप पेज में आपका सारा प्रोडक्ट इस तरह से दिखा रहा होगा। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आप सबको ये वीडियो सीरीज पसंद आ रहा होगा। बाय बाय दोस्तों।